Hello friends, Monu tutorial academy में आपका स्वागत है। आज की इस video में पढ़ने वाले हैं Healthcare Counselling. तो फ्रेंड्स, Healthcare Counselling के बारे में आपको पता है कि बेसिकली ये जो हमारे हॉस्पिटल्स होते हैं, लैब्स होती हैं, जहाँ पर पेशेंट का ट्रीटमेंट होता है या फिर कह सकते हैं कि उनका डायग्नोसिस होता है, जो क्रिटिकल वैल्यूज़ होती हैं और जो बेसिकली बहुत ज़्यादा पॉजिटिव लोग होते हैं और काफ़ी ज़्यादा जो एक होता है ना एक्चुअली जैसे सर्जरी टाइम हो गया, आपका ऑपरेशन टाइम हो गया, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको इस चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं होती है और वो इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा सीरियस ले लेते हैं, ठीक है। तो Healthcare Counselling क्या करता है, ये उनके जो साइकोलॉजिकल माइंड है, ठीक है, वो एक साइकिस्ट, साइकेट्रिस्ट जो होते हैं, ठीक है, उनके पास उनका लाइसेंस होता है, ठीक है, तो उसके थ्रू क्या करते हैं, ये उसकी हेल्प करते हैं, हेल्प इन द सेंस कि उनको समझाते हैं, उनके माइंड को पढ़ते हैं एंड उनका जो साइको साइकोलॉजिकल डिप्रेशन वगैरह है उसको चेक करते हैं कि वो किस हद तक वो डिप्रेस्ड हो सकते हैं या फिर उनको किस हद तक समझाया जा सकता है। सो बेसिकली क्या है, जो इसका डेफिनेशन है, that is a counselling means one or more consultations as necessary between the state licence psychiatrist और psychologist and a patient for the purpose of determining that the patient is com- competent and the not suffering from the psychiatrist or the physiological disorder and depression causing impaired judgment. तो बेसिकली क्या है कि इनका एक जजमेंट का वो होता है, तरीका होता है कि जो Healthcare Counselling होते हैं, जो भी साइकेट्रिस्ट हो, जो और साइकोलॉजिकली डिसऑर्डर होते हैं, जिन पेशेंट को डिसऑर्डर होता है, जो सफरिंग होते हैं किसी healthcare इश्यूज़ को लेके, ठीक है, तो अगर वो डिप्रेस्ड हैं तो ये healthcare जो Counselling है उसको मेज़र करता है, ठीक है। उनको बेसिकली क्या है कि, कि उनका जो इम्पेयर्ड जजमेंट है वो बिगड़ा हुआ तो नहीं है, ठीक है, इम्पेयर्ड तो नहीं है, ठीक है। So suffering from some kind of illness is as much a psychological issue in the making as a physical issue. तो बेसिकली यह क्या है कि अगर आप किसी प्रकार से आ, बीमार हैं, ठीक है, या आ, कोई ऐसा है जो साइकोलॉजिकल आपको समस्या है, तो इससे क्या हो, समस्या हो सकती है, जैसे कि आप बीमार हैं, ठीक है, तो आपको ये साइकोलॉजिकल क्या है कि इश्यूज़ हो सकती हैं जिसकी वजह से फिज़िकल इशू भी हो सकती हैं। तो ये कैसे होता है फ्रेंड्स कि जैसे कि आप सपोज़ कीजिए कि आपको कोई डिज़ीज़ है, ठीक है, आप किसी डिज़ीज़ के डिज़ीज़ पे स्टडी कर रहे हैं, आपने स्टडी किया, किसी पेशेंट को डिज़ीज़ है, सपोज़ कीजिए कि एच आई वी डिज़ीज़ है, तो अगर उनको पता चलता है कि उनको एच आई वी है, तो सपोज़ कीजिए कि अवेयर है इस डिज़ीज़ से, तो क्या होगा कि वो खुद को साइकोलॉजिकली इल मानने लगेंगे, ठीक है। साइकोलॉजिकली उनको ये लगेगा कि मैं बहुत ज़्यादा बीमार हूँ, तो वो और ज़्यादा जो उनके फिजिकल इश्यूज़ हैं वो आने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। वो और फिजिकली इशू होने लगेगा उनको, या कह सकते हैं कि फिज़िकली वो काफ़ी ज़्यादा और ज़्यादा हर्ट हो सकते हैं। तो बेसिकली क्या है कि जो Healthcare counselling है वो इसमें हेल्प करता है कि वो उनको मोटिवेट करता है, ठीक है। मोटिवेट करना इन द सेंस कि उनकी हेल्प करता है उस डिजीज़ को समझने के लिए और इनकी क्योरेंस के लिए, ठीक है। So patient who have an ailing body often start having an ailing mind too. तो बेसिकली जिनका जो बॉडी होता है वो अलाइंग हो जाता है, अलाइंग इन द सेंस कि अब बीमार टाइप हो जाता है, ठीक है, उनका शरीर काफ़ी ज़्यादा बीमार हो जाता है, तो उनका जो माइंड है, जो माइंड सेट होता है वो भी अलाइंग हो जाता है, ठीक है। तो जैसा आप सोचेंगे आपके साथ वैसा ही होगा। अगर आप पॉजिटिव सोचते हैं तो आपके साथ पॉजिटिव होता है, देन नेगेटिव सोचेंगे तो नेगेटिव होगा। देन अगर आपकी बॉडी अलाइंग है तो आप ये सोचिए कि आप रिकवर कर सकते हैं। देन अगर आप अलाइंग माइंड लेकर सोचेंगे तो आप भी अलाइंग ही हो जाएंगे, ठीक है। So illness of the body can translate into illness of the mind eventually. So basically क्या है, जो आपकी बॉडी के जितने भी डिजीज़ हैं, ठीक है, इलनेस है, तो वो क्या करता है, आपके माइंड को भी बीमार कर देता है। कैसे? जब आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा बीमार होती है, सपोज़ कीजिए उसको नीड है ट्रीटमेंट की, मेडिकेशंस की, और आपकी जो माइंडसेट है उसकी, अगर आप सोच लेते हैं कि आप बीमार हैं तो आप और भी ज़्यादा खुद को बीमार फील करने लगते हैं और आपका माइंड भी बीमार फील करता है। So illness of the body, अगर आपकी बॉडी इलनेस है तो वो किस में ट्रांसलेट हो जाती है, illness of the mind eventually, ठीक है। So the reason of this that when the body is diseased the mind too can not be at peace. तो अगर आपकी बॉडी डिजीज्ड है तो आपका जो माइंड है वो नहीं, शांति नहीं मिल पाएगी उसको। क्यों? क्योंकि आपके पास क्या है कि उसको सोचने के लिए काफ़ी ज़्यादा ये होता है, जैसे कि आपको कोई शुगर की प्रॉब्लम है, आपको आपकी सर्जरी होनी है, आपका ऑपरेशन होना है, तो अगर आपको एक दिन पहले पता चलता है कि आपकी सर्जरी ऑपरेशन है तो आप उसको अपने माइंड में सेट नहीं कर पाते हैं। आपको बहुत सारी चीज़ें लगती हैं कि आपकी सर्जरी होनी है तो आपके साथ क्या-क्या हो सकता है, आपको पेन होगा, आपकी सर्जरी के दौरान कहीं कुछ हो ना जाए, तो आपके माइंड में ये सारी चीज़ें चलती रहती है, तो आपका माइंड कभी भी शांत नहीं रह सकता, ठीक है। So health care counsellor are professionals who enter into a meaningful partnership with a patient order explore the impact of a disease on mind of the patient and help the patient develop mindset for coping with the disease.
बेसिकली जो हमारे Healthcare काउंसलर्स हैं ये क्या करते हैं, एक परामर्शदाता पेशेवर होता है। परामर्शदाता पेशेवर इन द सेंस की प्रोफेशनल्स, ठीक है, प्रोफेशनल्स होते हैं जो आपको एक क्लू देते हैं या आपके साथ कुछ डील करते हैं, आपके साथ जो क्या करता है, जो बीमारी आपको प्रभावित कर रही है, ठीक है, उससे बचने के लिए, या कह सकते हैं कि उससे साझेदारी, साझेदारी इन द सेंस की आप उसके साथ आपका माइंडसेट ऐसा करते हैं, आपको आपकी मानसिक जो विकसित है उसको करने के लिए वो आपकी हेल्प करते हैं। सपोज़ कीजिए कि आप किसी डिजीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, ठीक है, तो वो आपके साथ होंगे Healthcare काउंसलर। वो प्रोफेशनल्स होते हैं जो एक पार्टनरशिप की तरह पेशेंट के साथ होते हैं, ठीक है, और डिजीज़ को लेके पेशेंट का माइंडसेट करते हैं, ठीक है, हेल्प करते हैं पेशेंट की उनके माइंडसेट डेवलपमेंट में, ठीक है, ताकि जो पेशेंट है वो उस डिजीज़ से लड़ सके। So while a doctor can initiate the healing process for the patient body, ठीक है, एक डॉक्टर क्या करता है, पेशेंट के अंदर उसकी जो बॉडी है उसको हील करने में हेल्प करता है, ठीक करने में हेल्प करता है। So the health care counsellor can make the patient feel comfortable. और Healthcare प्रोफेशनल क्या करते हैं, काउंसलर्स क्या करते हैं कि वो पेशेंट को कंफर्टेबल फील कराते हैं, रिलैक्स्ड फील कराते हैं ड्यूरिंग द हीलिंग प्रोसेस। जब उसका हीलिंग प्रोसेस चल रहा होता है उसकी बॉडी का, तो पेशेंट को रिलैक्स फील कराते हैं कि कुछ नहीं होगा, ठीक है, एंड इवन आफ्टर इट, मतलब हीलिंग प्रोसेस के पहले और हीलिंग प्रोसेस के बाद। तो Healthcare काउंसलर जो होते हैं एक तरह से पेशेंट को बेटर फील कराते हैं कि आपका जो हीलिंग प्रोसेस है, ठीक है, किसी चीज़ से भी जो रिकवरी हो रही है आपकी, वो आपके लिए अच्छा है और बेनिफिट है, ठीक है। And then even after it आपका जो ये प्रोसेस हुआ है, ठीक है, वो आपके लिए आगे चल के इफेक्टिव होगा और इससे आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, या जो आपके आपका भी सर्जरी वगैरह ऑपरेशन कुछ भी हुआ है, हीलिंग प्रोसेस हुई है, वो आपके लिए कितना बेनिफिशियल है, ठीक है। So health care counsellor can help the patient take their disease positively and thus feel better both in mind and body. तो आपके है जो Healthcare काउंसलर है वो ये इसलिए पेशेंट कैन हेल्प, वो पेशेंट की हेल्प करते हैं ताकि वो डिजीज़ को पॉजिटिवली ले, ठीक है, और बेटर फील करे माइंड से और बॉडी से, ताकि वो अच्छे से रिकवरी कर ले, ठीक है। तो बेसिकली Healthcare काउंसलर्स का मोटिव ये होता है कि पेशेंट पैनिक ना हो, ठीक है, डिजीज़ को लेके, या वो नेगेटिव ना सोचे, हमेशा वो पॉजिटिव सोचे, उनका ये मेन मोटिव होता है। तो यहाँ पर टाइप्स ऑफ रोल्स हैं, फंक्शंस हैं undertaken by health care counsellor. तो Healthcare काउंसलर्स के टाइप्स भी हैं कि किस किस डिपार्टमेंट में Healthcare काउंसलर का इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। सो फंक्शंस भी है undertaken by health care counsellor. तो सबसे फर्स्ट है हमारा so counselling of patient with long term illness. तो हम बात कर रहे हैं फ्रेंड्स लॉन्ग टर्म इलनेस की। तो लॉन्ग टर्म इलनेस में आपको पता है कि क्या क्या आता है। बेसिकली हमारा डायबिटीज़ है, हार्ट डिजीज़ है, कैंसर है, रोमेटॉइड अर्थराइटिस है जिसको हम आर ए फैक्टर भी कहते हैं, आर ए फैक्टर हमारा टेस्ट का नाम है। Disability of any other could serve as a constant source of stress for the mind. तो लॉन्ग टर्म इलनेस में हम ये सारी चीज़ें देखते हैं, जैसे डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ आप जानते हैं कि आप डायबिटीज़ को रोक सकते हैं, घटा नहीं सकते। उसका ट्रीटमेंट आपको सिर्फ मेडिकेशंस लेनी होती है, ठीक है, शुगर कम करना होता है, बाकी उसका ऑप्शन नहीं है। एंड हार्ट डिजीज़ की बात करें तो हार्ट डिजीज़ में भी प्रॉब्लम आती है। एंड कैंसर की बात करें तो फ्रेंड्स अगर उसमें भी दो टाइप्स के कैंसर हैं, आपका मैलिग्नेंट और बेनाइन कैंसर। तो आपको कौन सा कैंसर है इस पर भी डिपेंड करता है। कुछ के अगर ट्यूमर फॉर्म है तो ट्यूमर का ट्रीटमेंट भी होता है, सर्जरी होती है, ऑपरेशन होता है। एंड रूमेटॉइड आर्थराइटिस का भी केस आता है हमारा लॉन्ग टर्म जो हमारा इलनेस है उसके अंदर कोई भी डिसेबिलिटी हो सकती है जो लॉन्ग टर्म इलनेस में आती है। तो ये सारी चीज़ें हम इसमें हमारा लॉन्ग टर्म इलनेस में इंक्लूड है। तो काउंसलिंग जो है, जो हमारे हेल्थ केयर काउंसलर्स हैं वो किस तरीके से हेल्प करते हैं इसमें, वो हम पढ़ेंगे। So when a patient is admitted to hospital for getting treated for a chronic health emergency. So getting treated for a chronic health emergency, there too the healthcare counselor have an important role to play. तो एक पेशेंट जो है वो हॉस्पिटल में एडमिट होता है और एक क्रॉनिक जो healthcare गेटिंग जो ट्रीटमेंट हो रही है उसकी क्रॉनिक healthcare इमरजेंसी में हो रही है। सो healthcare का यहाँ पर जो है एक इम्पॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। सो पेशेंट क्या है कि एडमिट हुआ, ठीक है, उसका कोई ट्रीटमेंट चल रहा है क्रॉनिक डिजीज़ को लेके, ठीक है, क्रॉनिक healthcare इमरजेंसी है। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता है कि सबसे पहले healthcare जो काउंसलर है यहाँ पर उसका एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले होता है, ठीक है। सबसे पहले उसको इस डिजीज़ के बारे में इन्फॉर्म करना, देन उसको समझाना कि आगे क्या प्रोसेस होने वाला है और वो कितना बेनिफिशियल है उनके लिए। So the counsellor also provide referrals and resources the patient, their families to help the patient lead to physically and as well mentally health life post discharge from the hospital. तो बेसिकली क्या होता है, जो काउंसलर्स होते हैं, ठीक है, वो रेफरल करते हैं रिसोर्सेज टू पेशेंट और उसकी फैमिलीज को भी, ठीक है। तो पेशेंट की जो फैमिली है उनको भी हेल्प करते हैं और हेल्प करते हैं जो पेशेंट का जो फिजिकली और मेंटली हेल्थ लाइफ है, ठीक है। आफ्टर पोस्ट डिस्चार्ज भी, जैसे कि पेशेंट जो है वो डिस्चार्ज हो चुका है तो उसके बाद भी वो उसकी क्योर्स के लिए, उसके मतलब उनको समझाने के लिए क्या करते हैं, वो उस टाइम भी उनकी हेल्प करते हैं, ठीक है। अगर सपोज कीजिए कि आप क्या है कि हॉस्पिटल में एडमिट हैं, आपको कोई क्रॉनिक डिजीज़ है जो आपको healthcare काउंसलर के एडवाइजेस बहुत अच्छे लग रहे हैं, आपको उससे मोटिवेशन मिल रही है, तो वो आपको आफ्टर जो मेडिकल प्रोसेस है, आफ्टर मेडिकल प्रोसेस भी अगर आप डिस्चार्ज हो जाते हैं तो वो आपको प्रोवाइड करते हैं। So health care counsellor can make life seems less grim for a patient with a long term illness as well as for the patient family. तो बेसिकली क्या है, जो healthcare काउंसलर होंगे वो आपकी लाइफ सीम्स लेस ग्रिम होते हैं, ठीक है। जो पेशेंट का लॉन्ग टर्म इलनेस उसके साथ क्या करते हैं वो healthcare काउंसलर पेशेंट के साथ लॉन्ग टर्म इलनेस और जो पेशेंट की फैमिली है उनके साथ वो जुड़े रहते हैं, ठीक है। सो जो healthcare काउंसलर होंगे वो लाइफ लाइफ सीम्स तक उनसे जुड़े रहते हैं ताकि उनके फैमिली और उनको अच्छे से सारी जो फैसिलिटीज़ हैं उनको मिलती रहे और जो उनको है कि एक जो शारीरिक और मानसिक जो है मेंटली और फिजिकली उनको वेल या फिर कह सकते हैं कि इलनेस फ्री उनको माइंडसेट मिलता रहे। So pre surgery and post surgery counselling. तो बेसिकली क्या है कि जो हमारा Healthcare Counselling है वो उसमें हेल्प करते हैं, जैसे कि किसी पेशेंट की सर्जरी है and pre surgery and post surgery, surgery से पहले और सर्जरी के बाद की जो काउंसलिंग होती है उसमें a very the very thought of surgery can make the patient as well as his family feel utterly anxious. तो बेसिकली क्या है कि जो सर्जरी की बात करें, ठीक है, तो सर्जरी में क्या होता है, जो पेशेंट होता है, ठीक है, उसके बारे में सर्जरी के बारे में सोचकर ही वो पूरी तरीके से परेशान हो जाते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि सर्जरी जो होती है फ्रेंड्स, उसमें काफ़ी सारे प्रोसेस होते हैं, बहुत मतलब एक तो एनेस्थीसिया दिया जाता है जिसकी वजह से उनको फील पेन फील नहीं होता, बट जब एनेस्थीसिया का असर कम होता है तो उनको पेन फील होता है एंड काफ़ी सारी चीज़ें माइंड में आती हैं कि हाँ आप खुद भी सोच सकते हैं कि सर्जरी को लेके आपके माइंड में क्या चल रहा है इस टाइम पे। So the idea of getting operated, getting hospitalized, putting dependency and uh, unit of the queries related to the post-surgery recovery can causes the patient to become emotionally labile. तो बेसिकली क्या होता है, अगर कोई पेशेंट हॉस्पिटल में भर्ती है, ठीक है, एडमिट है, ओके, तो क्या होगा कि उनका जो थॉट है, उनके जो विचार हैं, उनमें क्या होगा कि सर्जरी को लेकर काफ़ी सारी चीज़ें चल रही होंगी कि अगर मेरी सर्जरी हो गई तो क्या होगा, मैं ठीक कैसे होऊँगा, अगर मेरी अभी सर्जरी के दौरान कुछ होता है तो क्या होगा। तो इससे क्या होता है, जो पेशेंट होते हैं वो इमोशनली क्या है डैमेज हो जाते हैं। इमोशनली डैमेज कह सकते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं इमोशनली, ठीक है। तो उसको कंट्रोल करने के लिए जो Healthcare काउंसलर हैं वो उनकी हेल्प करते हैं pre surgery and post surgery में। So in such scenarios patient might feel unsure, uncertain and embarrassed. तो कुछ मरीज ऐसे होते हैं जो बहुत एम्बैरेस फील करते हैं, शर्मिंदा महसूस करते हैं, ठीक है, शर्मिंदा महसूस इसलिए करते हैं क्योंकि उनके पास ऐसे काफ़ी सारी छोटे-छोटे सवाल होते हैं जिनका जवाब एक डॉक्टर नहीं दे पाता है, ठीक है। अगर डॉक्टर क्या है, सिर्फ आपका ट्रीटमेंट कर रहा है, आपको समझा रहा है, बस डिजीज़ के बारे में आपको एक्सप्लेनेशन कर रहा है, आपके जो माइंड में जो क्वेश्चंस चल रहे हैं उसका आंसर वो नहीं दे सकते। सो इसके लिए क्या है, जो हेल्थ केयर काउंसलर्स होते हैं वो आपकी प्रॉपर तरीके से हेल्प करते हैं। So stress related to surgery can lead to a negative response in the patient, impacting the patient physiological blood pressure, heart rate, recovery rate. तो बेसिकली क्या है, जो बेसिक सर्जरी के दौरान क्या होता है, जो उनका स्ट्रेस होता है, उनका स्ट्रेस लेवल यहाँ तक चला जाता है कि जो नेगेटिविटी होती है वो रिस्पॉन्स करना शुरू कर देती है। कैसे? वो सबसे पहले पेशेंट के जो साइकोलॉजिकल कंडीशन है, ठीक है, उसको इफेक्ट करती है। ब्लड प्रेशर आपका बढ़ जाता है, ठीक है, हार्ट रेट बढ़ जाती है आपकी, रिकवरी रेट घट जाती है। रिकवरी रेट अगर घट जाएगी तो आप अच्छे से रिकवर नहीं हो सकते, ठीक है। सर्जरी जब आपकी हुई है, ठीक है, तो उसके, इसके लिए आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स चाहिए, ठीक है। आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स तब मिलेगा जब आप, आप जो आपका माइंडसेट है वो कंट्रोल रहेगा, ठीक है। तो जो हमारा, मैंने आपको बताया कि जो हेल्थ केयर काउंसलर्स होते हैं वो आपकी प्री सर्जरी और पोस्ट सर्जरी दोनों में हेल्प करते हैं, ठीक है। आपका जो है पूरा का, आप जितने भी आपके सवाल हैं, आपके दिमाग में छोटे-छोटे सवाल हैं, वो आप अपने हेल्थ केयर काउंसलर से पूछ सकते हैं। So the healthcare counsellor can provide guidance और रिजॉल्विंग द साइकोलॉजिकल इश्यूज और emotional upheavals arising out of surgery. तो बेसिकली क्या है, जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स होते हैं, काउंसलर होते हैं, ये आपके अंदर, ठीक है, आपके अंदर जो साइकोलॉजिकल इशू, इमोशनल है, भावनात्मक जो आपका जो, जो उथल-पुथल चल रही होते हैं आपके अंदर, ठीक है। आप कह सकते हैं कि जब आप सर्जरी कराने जाते हैं, ऑपरेशन कराने जाते हैं, तो आपके दिमाग में बहुत सारे सवाल होते हैं जो कहीं इधर-उधर भाग रहे होते हैं। तो उस टाइम पे क्या है, जो हेल्थ केयर काउंसलर्स होते हैं वो आपकी पूरी तरीके से हेल्प करते हैं, ठीक है। आपको एक, अ, रास्ता दिखाते हैं, आपको एक मार्गदर्शन की तरह आपके साथ रहते हैं कि आपको क्या करना है, आप क्या कर सकते हैं, आपके लिए क्या अच्छा है इस टाइम पर और आपके लिए क्या अच्छा नहीं है, ठीक है, वो आपको बताया जाता है। तो here are some ways of counsellors can help. तो काफ़ी सारे ऐसे रास्ते हैं जिसके थ्रू आपको काउंसलर्स हेल्प करते हैं, तो उन वेज के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट है हमारा, the counsellor can help a patient manage the psychosomatic symptoms arising out of stress due to surgery. तो अब क्या होगा, काउंसलर आपको ये बताएँगे कि जो सर्जरी आपकी चलेगी, ठीक है, उस टाइम पर जो आपका स्ट्रेस होगा, वो क्या क्या इशू क्रिएट कर सकता है सर्जरी में, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपके काफ़ी सारे आपके स्ट्रेस से आपके काफ़ी सारी जो नॉर्मल वैल्यूज़ है वो हाई चली जाएंगी, ठीक है। आपकी वो नॉर्मल कंडीशन नहीं रहेगी जो एक सर्जरी के दौरान पेशेंट की चाहिए होती है, ठीक है। बॉडी क्या है, <clears throat> बॉडी क्या है कि आपके माइंडसेट के अकॉर्डिंग वर्क करती है, ओके। जब आप अपने माइंड को रिलैक्स रखते हैं या उसके लिए आप पॉजिटिव सोचते हैं, आप खुद को पॉजिटिव रखते हैं, तो आपका जो, अ, सर्जरी है वो भी आपकी बहुत ही, अ, स-, मतलब, अ, कह सकते हैं कि केयरफुली होता है और, अ, मतलब रिकवरी रेट बढ़ जाता है, ठीक है। So create a positive attitude in the patient toward post surgery recovery. तो ये क्या करते हैं, जो Healthcare काउंसलर होते हैं वो एक पॉजिटिव एटीट्यूड क्रिएट करते हैं पोस्ट सर्जरी के, मतलब पोस्ट सर्जरी के बाद। क्योंकि क्या होता है कि सर्जरी के बाद पेशेंट को भी काफ़ी सारे ऐसे सवाल होते हैं और वो खुद को नेगेटिव, नेगेटिविटी में वो ये सोचने लगते हैं कि पोस्ट सर्जरी के बाद क्या होगा, कहीं मैं ठीक हो पाऊँगा कि नहीं हो पाऊँगा। तो जो Healthcare काउंसलर है वो हेल्प करते हैं उनको पॉजिटिव एटीट्यूड लाने के लिए पेशेंट के अंदर पोस्ट सर्जरी के बाद, ठीक है। So help a patient manage his her anxiety triggered mood disorder in a better way. तो बेसिकली क्या है, जो उसकी चिंता है, ठीक है, जो पेशेंट का एंग्जाइटी है, तो ये क्या करते हैं जो Healthcare काउंसलर्स होते हैं वो उनके जो मूड डिसऑर्डर्स होते हैं उनको बेटर करने के लिए, बेटर वे में लाने के लिए उनको हेल्प करते हैं। So the counsellor can power the patient through psychological preparation for the surgery and healing process after it. तो जो बेसिकली Healthcare काउंसलर्स होंगे, ठीक है, वो आफ्टर सर्जरी जो पेशेंट का साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन है उसको हील कर देते हैं, ठीक है, ताकि वो मतलब ये ना सोचे कि उनके सर्जरी के बाद क्या होगा, उनकी सर्जरी के पहले होगा, वो बिल्कुल स्ट्रेस फ्री हो जाएं, ठीक है। वो इस तरीके से पेशेंट को हील कर देते हैं या उनकी फैमिली को हील कर देते हैं। जो Healthcare काउंसलर होते हैं फ्रेंड्स, वो, अ, जो पेशेंट है, ठीक है, पेशेंट की फैमिली और उनसे रिलेटेड जो भी हैं वो सबको ही, अ, एक काउंसिल, काउंसलर की तरह वर्क करते हैं, ठीक है। हर किसी को वो हेल्प करते हैं। जैसे पेशेंट है तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पेशेंट को मोटिवेट करते हैं, वो पेशेंट की फैमिली को भी मोटिवेट करते हैं। क्योंकि जब पेशेंट की फैमिली अगर नेगेटिविटी, पेशेंट की फैमिली अगर पेशेंट के साथ है तो क्या है, हो सकता है कि जो थोड़ी बहुत नेगेटिविटी है, ठीक है, वो वहाँ से भी आ सकती है। तो जो Healthcare काउंसलर है वो पेशेंट के साथ साथ पेशेंट की फैमिली को भी अवेयर करते हैं या कह सकते हैं कि उनके, उनको मोटिवेट करते हैं इस चीज़ के लिए, ताकि वो भी पेशेंट को मोटिवेट कर सके, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि Healthcare अगर अपना, अ, 80 या 90% दे रहा है पेशेंट को, तो फैमिली भी 10 टू 20% पेशेंट को देती है, क्योंकि वो उनसे ज़्यादा कनेक्टेड है। सो Counselling for health care staff. तो थर्ड ऑप्शन, थर्ड हमारा पॉइंट आता है counselling for health care staff. तो healthcare स्टाफ कौन होते हैं फ्रेंड्स? जो पेशेंट के साथ वर्क, मतलब पेशेंट को ट्रीट कर रहे होते हैं, ठीक है, और डॉक्टर को सपोर्ट कर रहे होते हैं। तो बेसिकली जो हमारा स्टाफ होता है, आप हॉस्पिटल जाते हैं, हॉस्पिटल में आपने देखा होगा काफ़ी सारे स्टाफ होते हैं, नर्सेज होती हैं, टेक्नीशियंस होते हैं, आपके हाउस कीपिंग स्टाफ होता है और फ्रंट ऑफिस स्टाफ होता है, काफ़ी सारे जो पेशेंट के साथ डील कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इतने जो स्टाफ हैं आपके, ठीक है, उनको भी हेल्थ काउंसलिंग की ज़रूरत होती है, ठीक है। So health care staff like doctors, nurses and attendants will be under constant pressure, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि जो healthcare स्टाफ होते हैं, डॉक्टर हो गए, नर्स हो गए, अटेंडेंट्स हो गए, वो अंडर कांस्टेंट प्रेशर में वर्क करते हैं, ठीक है। Tracking the patient abruptly changing dynamics, interacting with patient families, revealing to them the hard truth demand a lot of mutual stamina on the patient part of the healthcare professional. So क्या करते हैं जो healthcare प्रोफेशनल्स होते हैं, जो पेशेंट है उनका जो चेंजिंग डायनेमिक्स होते हैं उन पे वो क्या करते हैं, नज़र रखते हैं। क्यों? क्योंकि पेशेंट का जो थिंकिंग लेवल होता है वो कहीं भी जा सकता है, ठीक है। तो उनको ट्रैक करना, ठीक है, और उनके चेंजिंग जो डायनेमिक्स है उनको ट्रैक करना, वो healthcare प्रोफेशनल का काम होता है। उन पर नज़र रखते हैं, ठीक है, ताकि जो पेशेंट है वो जो अपने डिस्कशन करता है, अपने फैमिलीज के साथ डिस्कशन करता है, ठीक है, तो उसमें क्या है कि उसको सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो उसके लिए एक मेंटल स्टैमिना चाहिए होता है। तो healthcare प्रोफेशनल क्या है कि ये हेल्प करते हैं उनके इस जो मेंटल स्टेमिना है उसको बढ़ाने के लिए। तो बेसिकली क्या है फ्रेंड्स कि अगर सपोज़ कीजिए कि किसी फैमिली में किसी का कोई एड्स एचआईवी पॉजिटिव आया है तो वो अपनी फैमिली के साथ डिस्कस कर सकता है। तो कुछ ऐसे होते हैं जिनको ये चीज़ डिस्कस करने में थोड़ी बहुत परेशानी होती है, परेशानी इन द सेंस कि उनका जो बहुत हार्ड होता है किसी चीज़ को एक्सप्लेन करना, आप किस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे, तो उसको उस उसमें माइंडसेट करने के लिए जो healthcare काउंसलर्स होते हैं, इसलिए वो पेशेंट और पेशेंट की फैमिली के साथ जुड़े होते हैं ताकि ये चीज़ें यहाँ पर ना आए, ठीक है। तो उनको भी समझाया जाता है कि आपको पेशेंट के साथ किस तरीके से डील करना है और पेशेंट को समझाया जाता है कि आपको किस तरीके से इस चीज़ को रिकवर करना है और फैमिली के साथ क्या बिहेवियर होगा आपका। So our counsellors can help manage fear, apprehensions related to treatment in a better way. तो बेसिकली जो हमारे काउंसलर्स होंगे वो हमें मैनेज में हेल्प करते हैं, जो हमारा ट्रीटमेंट रिलेटेड बेटर वे होता है उसको उसको हमें समझाने के लिए जो एक बेटर वे है, ठीक है, वो हमें समझाते हैं, ठीक है। समझाना इन द सेंस कि वो हमें एक तरह से उनको मैनेज करना फियर फ्री, ठीक है। जब आप किसी चीज़ से डर रहे होते हैं तो वो उनको आपका डर निकालते हैं कि उससे कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, ये आपके लिए बेहतर है, ठीक है। तो वो काफ़ी पोलाइटली आपको सारी डिटेल्स बताते हैं। So our counsellor can include a positive mindset in the patient toward disease and treatment. तो जो हमारे बेसिकली काउंसलर्स हैं तो वो एक पॉजिटिव जो हमारा माइंडसेट होता है फ्रेंड्स, उसको क्या करते हैं, विकसित करते हैं। अब पॉजिटिव माइंडसेट को जो अगर विकसित कर रहे हैं तो इसमें क्या होता है कि जो डिजीज़ है या डिजीज़ और ट्रीटमेंट है उसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक है। उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है इस चीज़ में, क्योंकि आपको पता है कि आप अपने माइंड को जितना पॉजिटिव रखेंगे आप उतनी जल्दी रिकवरी कर सकते हैं। अगर आपका माइंड नेगेटिव है, नेगेटिविटी से भरा हुआ है, तो आप कभी भी जल्दी रिकवर नहीं कर सकते, ठीक है। तो हमारे काउंसलर ये हेल्प करता है, पॉजिटिव माइंडसेट पेशेंट के अंदर क्रिएट करता है, किसको, डिजीज़ को लेके और ट्रीटमेंट को ले, लेके, ठीक है। सबसे पहले तो डिजीज़ के बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए कि आपको जो डिजीज़ है वो किस हद तक आपको हार्म कर सकती है और किस तरीके से उससे ट्रीटमेंट ले सकते हैं, ठीक है। So our counsellor can guide patient to stay relaxed despite being disease. तो हमारे जो बेसिकली काउंसलर्स होते हैं वो रिलैक्स रहने के लिए कहते हैं जबकि वो डिप्रेस्ड होते हैं। तो एक जो मार्गदर्शन होता है फ्रेंड्स, ठीक है, वो बताते हैं कि आप किस तरीके से डिजीज़ फ्री हो सकते हैं। तो काउंसलर आपको गाइड करता है, बाकी जो आपका हंड्रेड परसेंट है वो आपको खुद देना है। Okay friends, so our counsellor can divert the patient attitude and attention toward creating creative things of life. तो हमारा जो काउंसलर है पेशेंट का माइंड डाइवर्ट कर सकता है, ठीक है, और जो बेसिकली क्रिएटिविटी क्रिएटिव थिंग्स हैं वो उनके अंदर क्या है, उनको क्रिएट कर सकता है, ठीक है। जो जीवन की रचनात्मक चीज़ें हैं, ठीक है, उनका जो एटीट्यूड है पेशेंट का वो उनको डाइवर्ट कर सकता है, क्योंकि पेशेंट को एक जो बेटर वे है, कह सकते हैं कि पॉजिटिव वे है, वो उसमें बस उनको वो चीज़ें समझानी होती हैं, ठीक है, जो उनको नहीं पता है। सपोज कीजिए कुछ ऐसे डिजीज़ेज़ हैं जिनके बारे में आपको नॉलेज नहीं है, ठीक है, तो आप उनको इतना बड़ा इशू, मतलब इतना बड़ा इशू समझ लेते हैं कि आप ठीक ही नहीं हो सकते। तो वो जो है, जो healthcare काउंसलर है वो इस चीज़ में हेल्प करते हैं कि उसको पॉजिटिव एटीट्यूड में चेंज कर, जो पेशेंट का पॉजिटिव एटीट्यूड है वो उसमें चेंज कर देते हैं। So our counsellor can help a patient और health care staff release pent up feeling. तो हमारे healthcare जो प्रोफेशनल्स होते हैं, ठीक है, काउंसलर्स होते हैं, वो हेल्प करते हैं पेशेंट और healthcare स्टाफ की जो एक फीलिंग होती है जो दब चुकी है उसको उसमें उसको दूर करने के लिए मदद करते हैं, ठीक है।
दबी हुई भावनाओं को दूर करने के लिए हेल्प करते हैं। दबी हुई भावनाओं इन द सेंस की फ्रेंड्स कि अगर आप कोई ट्रीटमेंट कर रहे हैं या फिर healthcare स्टाफ है, कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको या आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, आपको कोई डिजीज़ है या डिजीज़ से रिलेटेड कोई ट्रीटमेंट आप करा रहे हैं या फिर रिकवरी की बात आ रही है, तो आपको ऐसे सवाल हैं जो किसी से नहीं पूछ पा रहे हैं, वो आप अपने हेल्थ केयर काउंसलर से बेझिझक पूछ सकते हैं। तो तभी कहा गया है कि जब आपकी जो कोई दबी हुई भावनाएँ हैं उसको क्या है कि वो दूर करने में आपकी हेल्प करते हैं, जो कोई और आपके साथ ये सपोर्ट नहीं करता। तो हेल्थ केयर काउंसलर का हमारे हेल्थ केयर सेक्टर में बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, हमारा जो हेल्थ केयर, जो हमारा हेल्थ काउंसलर है वो हमारा यहीं पे फिनिश होता है। तो अगर हेल्थ काउंसलर के अंदर कोई भी आपका क्वेश्चन है या कोई नया टॉपिक है तो आप comment box में लिख सकते हैं फ्रेंड्स। सो video अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.